प्रश्नावली सात दशमलव दो के Part-3 वीडियो के अंतर्गत हम प्रश्न संख्या तीन के प्रश्नों को हल करने जा रहे हैं। हमारा पहला प्रश्न है x square by four minus two x plus four. इसे हम इस तरह से लिख सकते हैं, एक्स बाई टू का whole square minus two into x by two into two plus two square. देखिए ये टू और ये टू कट जाएगा तो फिर टू एक्स बचेगा। हमने ऐसा क्यों किया? हमने इसलिए किया कि ये जो हमारा अभी व्यंजक आया ये आप देखिए सर्वसमीका दो के जैसा है। ए की जगह यहाँ एक्स बाई टू है और बी की जगह टू है, तो इसे हम लिख सकते हैं x by two minus two का होल स्क्वायर, अर्थात x by two minus two into x by two minus two. तो ये दिए गए हमारा जो व्यंजक था इसका गुणनखंड आ गया। अब प्रश्न संख्या दो को देखते हैं। ये है P square P square Y square minus two P Y plus one. तो इसे पुनः हम इस तरह से लिख सकते हैं, पी वाई का whole square minus two into P Y into one plus one square. तो ये पुनः हमारा सर्वसमीका दो की तरह आ रहा है। ए की जगह पी वाई है और बी की जगह वन है, तो इसे हम लिख सकते हैं पी वाई माइनस वन का होल स्क्वायर, अर्थात P Y minus one into P P Y minus one. प्रश्न, प्रश्न संख्या तीन, A square x cube plus two A B x square plus B square x. इससे हमने एक्स कॉमन ले लिया तो हमारा बच गया A square x square plus two A B x plus B square, अर्थात ये आ, ऐसा हो गया A x whole square plus two a x into b, या इसको ऐसे लिख सकते हैं two into a x into b plus b square. X into, ये देखें ये जो हमारा व्यंजक है ये हमारा सर्वसमिका एक की तरह है। ए की जगह यहाँ ए एक्स है और बी की जगह तो बी ही है, तो हम इसे लिख सकते हैं ए एक्स प्लस बी का होल स्क्वायर, अर्थात x into a x plus b into a x plus b, ये हमारा गुणनखंड आ गया। प्रश्न संख्या चार, ये है a square plus two a b plus b square minus four. तो इसे हम दो भाग में कर देते हैं, a square plus two a b plus b square, ये, और माइनस फोर को हम लिखते हैं टू स्क्वायर। तो ये जो पहला हमारा पद है इसे हम देखते हैं ये क्या है, ये हमारा सर्वसमिका एक की तरह है, यानी ये हो गया a plus B का whole square minus two square. अब ये जो हमारा व्यंजक आया ये हमारा सर्वसमिका तीन के अनुसार है, तो ये हमारा हो जाएगा a plus b plus two और into a plus b minus two. प्रश्न संख्या पांच, x cube plus x square plus x plus one equal to, हम इसे आ, इसे एक ब्रैकेट में लिखते हैं, इसे एक ब्रैकेट में, तो ये होगा x cube plus x square और ये प्लस एक्स प्लस वन। अब यहां देख रहे हैं इन दोनों में क्या कॉमन है, तो एक्स स्क्वायर कॉमन है, यहां बच गया एक्स प्लस वन। अब इन दोनों में क्या कॉमन है, एक तो है ही कॉमन, तो एक्स प्लस वन। अब देखिए यहां पर दो भाग हमारे पास, एक भाग ये है, एक भाग ये है, तो इन दोनों में हमारा क्या कॉमन है, एक्स प्लस वन और यहां बच गया एक्स स्क्वायर प्लस वन। इसे हम इस तरह से थोड़ा सा सजा के लिख सकते हैं, x square plus one into x plus one. तो ये दिए गए व्यंजक का हमारा गुणनखंड आ गया।
प्रश्न संख्या छह, ये है nine x square plus two x y plus y square by nine. तो इसे पुनः हम इस तरह से लिख सकते हैं, थ्री एक्स का whole square plus two into three x into y by three plus y by three का होल स्क्वायर। देखिए यहाँ हमने किया two into three x into y by three, इसलिए किया कि हमारा यहाँ पर थ्री एक्स था और यहाँ वाई बाई थ्री था। अगर हम इसे ये थ्री और थ्री कैंसिल कर दें तो हमारा पुनः फिर टू एक्स वाई आ जाएगा, तो इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। तो हमने इसलिए किया इसे क्योंकि इसे हमें आ, इस सर्वसमिका के रूप में लाना था। देखिए बिल्कुल इस सर्वसमिका जैसा आ गया, ए की जगह है थ्री एक्स और बी की जगह है वाई बाई थ्री, तो ये आ जाएगा हमारा three x plus y by three का होल स्क्वायर, अर्थात three x plus y by three into three x plus y by three. ये हमारा गुणनखंड आ गया। प्रश्न संख्या seven, two x cube plus twenty four x square plus seventy two x, इसमें हमें क्या कॉमन मिल सकता है? देखिए टू एक्स ये कॉमन हम लेते हैं तो यहां बच गया हमारा x square plus twelve x plus thirty six, और इसे हम लिख सकते हैं two x into x square plus two into x into six plus six square equal to two x. अब इसे देखें, x square plus two into x into six plus x square, ये बिल्कुल हमारा सर्वसमिका एक की तरह है, ए की जगह एक्स है और बी की जगह सिक्स है, तो इसे हम लिख सकते हैं एक्स प्लस सिक्स का होल स्क्वायर। तो ये हमारा हो जाएगा two x into x plus six into x plus six, ये गुणनखंड हमारा दिए गए व्यंजक का आ गया। अब ये आठवां नंबर प्रश्न, ये है nine x square minus three y plus z का होल स्क्वायर। इसे हम लिख सकते हैं थ्री एक्स का whole square minus three y plus z का होल स्क्वायर। तो ये हो जाएगा थ्री एक्स, ये देखिए सब का दो की तरह है, तो three x plus three y plus z into three x minus three y minus z. चूंकि हम यहाँ माइनस रख रहे हैं, उसके बाद इसे रखेंगे तो फिर ये ब्रैकेट था ना, तो ये माइनस हो जाएगा, प्लस माइनस में चेंज हो जाएगा। तो ये हमारा दिए गए व्यंजक का गुणनखंड।